हेलो स्टूडेंट्स, चलिए तो अब हम हमारी इस कहानी यानी कि The Sky Is Falling इसको समझते हैं। तो एक छोटा सा जो है चूजा होता है जिसका नाम जो होता है चिकन लिकन होता है। वो एक दिन जो एक दरख्त होता है बड़ा सा, उसके नीचे बैठ के सोच रहा होता है। अचानक उसके सर पे जो है दरख्त का जो पत्ता है यानी गिरता है। जैसे ही पत्ता उसके सर पे गिरता है, चिकन लिकन कहता है, ओह no, oh no, the sky is falling, यानी कि ओह नो, ओह नो, आसमान गिर रहा है, ऐसे कहता है और वो भागना शुरू कर देता है। वो भागते भागते जो है एक मुर्गी से मिलता है जिसका नाम जो है हैनी पैनी है। हैनी पैनी पूछती है, अरे चिकन लिकन क्या हो गया, तुम क्यों भाग रहे हो? चिकन लिकन कहता है, The sky is falling, यानी कि आसमान गिर रहा है और उसका एक टुकड़ा मेरे सर पे गिरा। ये सुनने के बाद में जो चिकन लिकन थी वो कहती है ओ, और वो भी भागना शुरू कर देती है। वो चिकन लिकन एंड हैनी पैनी दोनों भाग रहे थे। फिर उन्हें रास्ते में एक मुर्गा मिलता है। उस मुर्गे का नाम था कॉकी लॉकी। कॉकी लॉकी पूछता है, चिकन लिकन हैनी पैनी तुम कहाँ भाग रहे हो? तो वो कहते हैं कि The sky is falling, आसमान गिर रहा है और इसका एक टुकड़ा चिकन लिकन के सर पर गिरा है। कॉकी लॉकी कहता है ओ डियर, ओ डियर, और वो भी उनके साथ भागना शुरू कर देता है। ये तीनों भाग रहे थे। फिर इन्हें बतख मिलती है। बतख पूछती है, Chicken Licken, Henny Penny and Cocky Locky, तुम कहाँ भाग रहे हो और तुम क्यों भाग रहे हो? इस पर वो लोग कहते हैं कि आसमान गिर रहा है और इसका एक टुकड़ा जो है चिकन लिकन के सर पे गिरा। ये सुनने के बाद में जो डक थी यानी कि डकी लकी था, वो कहता है ओ डियर, ओ डियर, और डकी लकी भी उनके साथ भागना शुरू कर देता है। इस तरह ये जब चारों भाग रहे थे, इन्हें रास्ते में मिलता है एक हंस जिसका नाम था गुस्सी पुस्सी। गुस्सी पुस्सी पूछता है, Chicken Licken, Henny Penny, Cocky Locky और डकी लकी, तुम कहाँ भाग रहे हो और तुम क्यों भाग रहे हो? वो कहते हैं कि आसमान गिर रहा है और इसका एक टुकड़ा चिकन लिकन के सर पर गिरा है। ये सुनने के बाद में जो गुस्सी पुस्सी था यानी कि जो हंस था, वो बगैर कुछ कहे उनके पीछे भागना शुरू कर देता है। इस तरह वो पांचों जो है भाग रहे थे। फिर उन्हें रास्ते में मिलता है एक लोमड़ी मिलती है और लोमड़ी का नाम था फॉक्सी लॉक्सी। फॉक्सी लॉक्सी जो है ये एक शैतान का चेला था, यानी कि बहुत ज्यादा चालाक था। तो ये पूछता है कि Chicken Licken, Henny Penny, Cocky Locky, Ducky Lucky और गुस्सी पुसी तुम लोग क्यों भाग रहे हो? तो ये लोग कहते हैं कि आसमान गिर रहा है और इसका एक टुकड़ा चिकन लिकन के सर पे गिरा है। इस पर जो फॉक्सी लॉक्सी था यानी लोमड़ी थी, वो कहने लगी कि डोंट वरी, यानी कि तुम परेशान मत हो, मैं तुम्हें एक महफूज जगह लेके चलता हूँ। इस तरह वो उन सबको उसकी जो गार थी यानी केव के पास लेके जाता है और कहता है गो इनसाइड, मतलब कि आप सब अंदर चले जाओ, आप अंदर जाकर महफूज हो जाओगे। इसके बाद में जो चिकन लिकन, हैनी पैनी, कॉकी लॉकी, डक्की लकी और गुस्सी पुसी थे, वो सबके सब उसकी जो केव है यानी गुफा में चले जाते हैं। जैसे ही वो सब लोग गुफा के अंदर चले जाते हैं तो फॉक्सी लॉक्सी कहता है हा हा हा, यू फुलिश क्रिएचर, यानी कि तुम बेवकूफ मखलूक हो, मैंने तुम सबको पकड़ लिया है। ये सुनने के बाद में जो अंदर सबके सब थे वो कहने लगे मदद करो, मदद करो, मदद करो, हेल्प हेल्प हेल्प। इस आवाज को सुनते हुए वहां पर एक कुत्ता आता है जिसका नाम था डियर डॉग। डियर डॉगी ने कहा संभल जाओ फॉक्सी लॉक्सी, मैं यहाँ पर आ गया हूँ। जैसे ही फॉक्सी लॉक्सी ने जो है डियर डॉगी की आवाज सुनी, फॉक्सी लॉक्सी दुम दबाकर भाग गया। इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिला? सबसे पहली बात तो हमने किसी की भी कहीं भी बात पर यकीन नहीं करना चाहिए जब तक कि हम उसे खुद कंफर्म ना कर ले। जैसे कि चिकन लिकन ने कहा कि मेरे सर पे आसमान गिर का टुकड़ा गिरा है, वो जो पांच लोग उसके साथ भाग रहे थे, अगर वो एक बार भी देख लेते कि आसमान नहीं गिरा, आसमान उसकी जगह पर ही है, तो वो लोग ना फॉक्सी के पास जाते, ना वो लोग गुफा में कैद होते, ना वो लोग डरते, ना उन्हें मदद के लिए किसी को बुलाना पड़ता। इसीलिए किसी भी बात को यकीन करने से पहले उसकी तहकीकात करना जरूरी है, किसी भी अफवाह पे भरोसा नहीं करना चाहिए।